बरमौर में भेड़ पालकों को उचित सुवधाय ना मिलने से परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है उनका कहना है कि भेड़ों को नहलाने के लिए कोई डिपिंग टैंक नहीं है जिस कारण उन्हें नाले में ही अपने भेड़ों को नहलाना पड़ रहा है इसी के साथ भेडों की उन उतारने के लिए भी कोई सुवधा नहीं है इतना ही नहीं भेडों के लिए दवाईया भी नहीं मिल रही और नहीं नुकसान होने पर उचित मुआफ़ा दिया जा रहा है ऐसे में भेड़ पालकों को अपने व्यवसाय विलुप्त होते दिखाई द मेरा ना आनेल थाकुरा इंदिवर ते मैं ब्रमॉर का रहा है ब्रमॉर बिलेश चुई यह मेरा फ्लॉक है बेड़ बक्रियों का तो हमारा जो कल्चर जलता है इन बेड़ बक्रियों से ही चलता है गदी जो सबद है इन ही बेड़ बक्रियों से चलता कि गदी क्या है तो आ कोई फैसलेटी है हमारे यहां भरवानी माता है मैं एक डिपिंग सेंटर होता था जहां पर हम लोग इसकी शेरिंग करते थी मतलब की बेड़ों की उन कड़वाते तो वहां पर नहलाते हैं वो कई मतलब की कई समय से बंद हो चुका है तो दिक्कत है अभी बीना शेरिंग यहां दोधों है ना कोई कुछ है आप देख सकते हैं कि अभी हम लोग कुपति की तर रवाना हो रहे हैं ला बिना शेरिंग करवाए बिना नहलाए ना कुछ दवाई का इंतजाम ना कुछ है, ना कुछ है. तो हम तो अब इतनी हमारी उमर हो गी है, कि चलो थोड़ा सुम धख्या दे रहे हैं, आने वाली PD जो यह खतम हो जाएगा, यह काम ही खतम हो जाएगा, क्योंकि इसका कुछ है नहीं, करने वाला नहीं, इसकी कोई संबाल लेने अगरर यही दॉर रहा तो आने वाले टाइम यह चीज है आपको पुरानी बड़ी मूवी मैं मुवीज मैं कि गाने मैं या कि बड़े पड़े लोगों के वूर शोलो लो들 सोड़ा जाली सोड़ा पहन के बड़े बड़े सभाहम sees कि हम लोग गभीयों के यह करेंगे वो करेंगे आज के दौर में कुछ नहीं है नजमीन से जुड़ा हूँ मैं से काम को करता हूं और मुझे इस चीज का नॉलेज है में डिकत जो है वह हम किसके किसके साथ बेया करें कुछ भी नहीं है पहले एक डिपेक सेंटर हुआ करता थ ब्रहानी माता मैं बोलते थे कि इस से पानी जो गंदा होता है ठीक है हम इस चीज को मानते हैं कि पानी गंदा हो रहा था पर उसका सही समाधान भी होना चाहिए था अगर वहां से उसको हटाना था तो दूसरी जगा कहीं तो सिफ्ट करना था अब हजब हमने उस बक्त बात की जो यहां के एडी हुआ करते हैं जो भी था जो एनिमल हस्वेंटरी के या बूल फडरेशन के जो भी नौमाइदे थे उन्छे बाग की उन्होंनों बोला कि आपके लिए होली में एक मोवाइल डिपिंग टेंक है वो लाएगे वो करेंगे पर आज के दौर में वह वह ब इस चीज के ओपर आप गदी अगर जब आप बोलतों कि हम गदी है तो जब बेड़ बक्रियों का नाम आता है तभी हम गदी है अधरबाज हम बिलकुल जीर हैं हम कोई मुवीज मिलाएंगे या कुछ करेंगे या कोई गाना मिलाएंगे तो जो चाल बेडे उठाके उसमें तो मैं यही रुक्रेस्ट करूंगा कि इसके बारे मैं गौवर्मेंटी भी सोचे और यहां के जो नुमाहिंदे है वो भी सोचे तभी यह काम आगे बड़ पाएगा नहीं तो यह आज के दौर में खतम है जाए हो जाए पार पंजाब केसरी टीव के लिए भरमोर से उत्तम ठाकूर की रिपोर्ट